Hello, hello.
ये जो पब्लिक है ये सब जानती है, पब्लिक है। ए बाबू, ये पब्लिक है, पब्लिक।
उत्तर प्रदेश में चुनाव का आगाज हो गया है। ऐसे में जरूरी था कि हर विधानसभा में हम पहुंचे। लगातार Deoband की हर एक तस्वीर हम आप तक पहुंचा रहे हैं और अब मैं लाल कोठी आ चुकी हूं। कहा जाता है अगर इसका इतिहास उठाकर टटोला जाए तो इसकी नफ्स आज़ादी से जुड़ी होती है। ये वही जगह है जहां रेशमी रुमाल की तहरीर जाती थी, जहां से संदेश जाते थे और यही बड़ी वजह रही कि अठारह सौ सत्तावन में Deoband के लोगों की बड़ी भूमिका रही। बहरहाल एक तस्वीर आपको दिखाना चाहूँगी शो को शुरुआत करने से पहले कि तमाम उन लोगों के नाम यहाँ पर लिखे हैं जिसमें हिंदू मुस्लिम तमाम लोग थे जिन्होंने आज़ादी में एक बड़ी भूमिका यहाँ पर निभाई। ये वो कुछ पुरानी तस्वीरें हैं जो कि लाल कोठी के नाम से जानी जाती है। वो तस्वीर मैं आपको दिखाना चाहूँगी यहाँ पर, क्योंकि चुनाव का समय है और ऐसे में जब आप विधानसभा कवर करने निकलते हैं तो ज़रूरी होता है कि हर एक तस्वीर आपको दिखाई जाए और ये भी बताया जाए कि उस विधानसभा के चुनावी मायने क्या है। और उससे पहले ज़रूरी है कि हर एक तबके तक पहुंचा जाए। और क्योंकि जब मैं Deoband का जिक्र कर रही हूँ तो ऐसे में मेरे साथ कुछ बुद्धिजीवी और मौलाना साहब यहाँ पर मौजूद हैं जिनसे हम बातचीत करने वाले हैं। सबसे पहले शुरुआत मैं आपसे करती हूँ कि जब भी जिक्र Deoband का आता है कई मुद्दे आते हैं और सबसे बड़ा जिक्र यहाँ के दारुल उलूम से जोड़ा कर देखा जाता है।
देखिए, दारुल उलूम के जो मुद्दे हैं ये तो हमारे जो बड़े बैठे हुए हैं तो हमारे बड़े ही जवाब देंगे इसके मुतालिक। देखिए, अब सियासी लाइन के ऊपर जो मुद्दे आते हैं इनके बारे में भी हम लोग कुछ नहीं बोल सकते हैं कि दारुल उलूम तो वो चीज़ है कि हम अपनी ज़ुबान से कुछ नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि हमें दारुल उलूम की हर ईंट से मोहब्बत है। कुछ चीज़ें ऐसी आ जाती हैं जो सियासी लाइन पर लाकर खड़ा कर देते हैं दारुल उलूम के बारे में, मगर वो चीज़ें बिल्कुल बेकार की चीज़ें करते हैं ये लोग। अब देखिए, कुछ चीज़ें अभी मामला आ रहा है, ATS सेंटर के बारे में भी चीज़ें आ रही हैं और भी चीज़ें के मामले आते हैं, मगर आज तक अल्लाह का शुक्र ये रहा है दारुल उलूम का जो मामला रहा है वो अलग हट कर रहा है। दारुल उलूम जो देता है प्यार और मोहब्बत का पैगाम देता है हमारा दारुल उलूम।
लेकिन एक मैं मौलवी साहब आप सब लोगों से, क्योंकि मेरी चर्चा चली है, बात ज़रूर करना चाहूँगी कि अक्सर इस्लाम और एक कट्टरता को जोड़कर क्यों Deoband से देखा जाता है?
नहीं, उनके ख्यालात नज़रियात अलग अलग हैं, मगर हमारे Deoband दारुल उलूम के कोई ऐसा मामला नहीं है। दारुल उलूम में तो जो कोई आता है सबका स्वागत किया जाता है।
एक छवि है दारुल उलूम की, एक छवि है Deoband की। कहा जाता है कि तालिबान की कुछ जड़ें हैं जो कहीं ना कहीं Deoband से कनेक्टेड बताई जाती है और कुछ अगर हाल ही की बात की जाए 2019 में तो कुछ शक के बिना पर गिरफ्तारी भी हुई थी जिनका कनेक्शन आतंकवाद से जोड़ा गया।
आप मुझे ये बताइए, आपको ये जो मुद्दा मिलता है <clears throat> अभी जो आपने सवाल किया है कि कुछ जड़ें हैं तालिबान की जो दारुल से मिलती हैं, ये मतलब लॉजिकल तौर पे ये बात आपके जहन में क्यों आ गई, कहाँ से आ गई, जबकि अभी कुछ दिन पहले इस बात की सफाई भी हो चुकी है। अभी हमारे जो यहाँ के प्रतिनिधि हैं और उसके अलावा जो जमीयत उलमा हिंद हैं उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब, उन्होंने अभी कुछ दिनों पहले इसकी सफाई कर दी।
आप ही के आप ही के कुछ यहाँ के मौलवी साहब है, मौलाना साहब है, जो एक बड़ी बड़ी प्रतिक्रिया टीवी चैनल के माध्यम से देते हैं, जहाँ पर जिक्र भी हो जाता है कि हम ताल्लुक नहीं रखते इन तमाम चीज़ों से।
नहीं, अभी स, अभी सफाई दे दी, दे दी गई थी इन चीज़ों पर कि तालिबान का Deoband से क्या रिश्ता है और क्या ताल्लुक़ है, वो सब पूरी चीज़ें वो मौजूद हैं, ऑन रिकॉर्ड ऑन डाटा तमाम चीज़ें मौजूद हैं। तो ये वो जगह कहलाती है कि जहाँ से तहरीक रेशमी रुमाल का आगाज़ हुआ था। तहरीक रेशमी रुमाल वो तहरीक है कि जिसने इस मुल्क की आज़ादी के खातिर पता नहीं कितनी प्लानिंगें और कितनी तैयारियां की थी और अपना कितना बड़ा नुकसान किया था। इस तहरीक के बानी हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह, उनके ऐसे ऐसे शागिर्द थे कि जब उन्होंने उस दौरान जब इस मुल्क को हमारे आज़ादी की ज़रूरत थी और ये मुल्क अंग्रेज़ों का ग़ुलाम बन चुका था, उन्होंने पूरी दुनिया में अपनी इस तहरीक को पहुंचाया था। उनके इस तहरीक के नुमाइंदे अफ़गानिस्तान में भी पहुंचे थे और चूँकि उस वक्त मामलात इस तरह के थे, मदद ली जा सकती थी।
इसीलिए शायद कहीं एक बड़ी वजह है कि तालिबान का कनेक्शन जुड़ता है Deoband से, क्योंकि शिक्षाएं पहुंची, छात्र पहुंचे।
Deoband से मिलते हैं नहीं, तालिबान जी बिल्कुल, शिक्षाएं आज भी जारी हैं। तालिबान के वो क्या नाम, अफगानिस्तान के तालिब इल्म आज भी यहाँ Deoband में पढ़ने के लिए आते हैं, शिक्षाएं आज भी जारी हैं।
यही मेरा आपसे यही मेरा आपसे सवाल था, जो नाराजगी आपने यहाँ पर दिखाई, यही मेरा आपसे सवाल था कि कनेक्शन किस तरीके से बने हैं, क्या वो कनेक्शन कट्टरता के है, क्या वो कनेक्शन शैक्षणिक संस्थान के जरिए बने हैं?
अगर तालीम की बात की जाए तो इस्लाम की ये तालीम है कि उस, उसका कहना तो ये है कि दुनिया में बसने वाले हर इंसान को उसका हक पहुंचाओ, अगर उसको तालीम की ज़रूरत हो उसको तालीम दो।
2019 में जो लोग यहाँ से पकड़े गए थे, जिनको एजेंसियों ने गिरफ्तार किया था, वो आतंकवादी थे, ऐसा कहा जा रहा है। लेकिन आपको क्या लगता है कि Deoband का नाता इन लोगों से कहाँ तक है?
Deoband का नाता आतंकवाद से कभी न पहले था और न है और न रहेगा। देखिए यहाँ योगी जी ने ATS सेंटर खोला है, उसका शिलान्यास किया है, हमें उससे न कोई खौफ है और न खुशी है, बल्कि मैं खुशी कह सकता हूँ इस महानगर के मुख्यमंत्री जी ने कदम सही उठाया है, चूँकि ये धरती और ये सरजमीन तो इन गंदी चीज़ों से पहले ही पाक साफ थी, अब और यहाँ ये गंदी चीज़ें नहीं आएंगी।
बहुत एक शानदार बात इन्होंने कही। एक चीज और है जो लगातार सवाल उठते हैं कि राष्ट्र विरोधी विचारधाराएं क्या Deoband से उठती हैं?
Deoband से नहीं उठती।
क्योंकि लगातार कहा जाता है कि इस्लाम को लेकर, कट्टरता को लेकर जो है इस तरीके के सवाल उठाए जाते हैं, इस तरीके का परसेप्शन बनाया जाता है, आप इसको लेकर क्या जवाब देना चाहेंगे?
देखिए, इस्लाम में कभी कट्टरता नहीं थी और नहीं रहेगी। इस्लाम ये सबक नहीं सिखाता कि आपस में नफ़रत करें।
Deoband में खासकर जब चर्चा होती है इन इस्लामिक केंद्रों की, एक जिक्र जरूर आता है, वो है फतवों का जिक्र। कहा जाता है कई बार ऐसे फतवे भी जारी हो जाते हैं जिसका कोई तर्क नहीं होता है।
ऐसा है कि ये दारुल उलूम से फतवे जो लिए जाते हैं वो इस बुनियाद पे लिए जाते हैं कि अट्ठारह सौ सत्तावन की जंग आज़ादी की लड़ाई जब हो रही थी, उसमें चाहे वो पानीपत रोड हो, शामली रोड हो और मेरठ, इन रोडों के ऊपर पचास हज़ार उलमा दीन को फांसी पर लटका दिया गया था। अट्ठारह सौ सत्तावन में जंग आज़ादी के लिए ऐसे स्कूल की, ऐसे मदरसे की ज़रूरत थी जहाँ से स्वतंत्र सेनानी पैदा हों, मुजाहिद ऐसे पैदा हों जो अपने अंग्रेज़ों को भगाएं और हिंदुस्तान को आज़ाद कराएं। इस सोच को करते करते दस साल लगे। अट्ठारह सौ सड़सठ में दारुल उलूम Deoband की बुनियाद पड़ी और ये वो दारुल उलूम Deoband है, यहाँ से रेशमी रुमाल जैसी तहरीक चली और उसका नताइज ये हुआ कि अगर आज आप दिल्ली में जाएं और इंडिया गेट पे देखें तो तिरानवे हज़ार तीन सौ कुछ नाम स्वतंत्र सेनानियों के हैं। हमें सबसे खुशी की बात यह है कि उसमें तिरसठ हज़ार कुछ नाम मुसलमानों के हैं आज हिंदुस्तान को आज़ाद कराने के लिए।
आपको जो फतवे यहाँ से जारी होते हैं, जो संदेश यहाँ से जारी होते हैं, वो पूरे भारत के लिए नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक लोग इसको मानते हैं। तो ऐसे में दारुल उलूम में जो सिचुएशन बनकर निकल के आती है, जो जो घटना भी यहाँ पर होती है, वो देश में एक बड़ी खबर हो जाती है।
वो ऐसा है कि जो जिस तरह का माइंड रखता है, वो जैसी सोच रखता है, तो वो ऐसे ही काम करता है। दारुल उलूम को असल में सही चश्मे से देखने की जो कोशिश करेगा तो वो उसे वही दिखलाई देगा। यहाँ बच्चे टाट पे बैठ के आज भी एक सौ पचपन साल दारुल उलूम को बने हुए हो गए, आज भी टाट पे बैठ के यहाँ से शिक्षा लेते हैं और अपनी तालीम को पूरी करते हैं कि दारुल उलूम Deoband से, या मैं ये कहता हूँ कि पूरे हिंदुस्तान में आप एक कश्मीरी, एक आतंकवादी बता दे जो दारुल उलूम से जुड़ा हुआ हो या कोई मुसलमान हो, इन्हें फंसाया जाता है और सिर्फ दस बीस साल जेल में रखने के बाद में बाइज्जत बरी कर दिया जाता है। उसके बीस साल की उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई, उसका खमियाजा कौन भुगतेगा?
अब आप मुझे ये बताइए कि आप क्या सोचते हैं जब Deoband की बात आती है और क्यों ऐसा एक मैसेज, एक ऐसी मैसेज यहाँ से जाता है कि राष्ट्र विरोधी इस्लाम की विचारधारा, तमाम चीज़ें Deoband से उठती हैं।
Deoband में 80 परसेंट मुसलमान हैं, 20 परसेंट गैर मुस्लिम भाई हैं, वो भी हमारे भाई हैं। आज तक कोई ऐसी मिसाल नहीं किसी मुसलमान ने किसी गैर मुस्लिम को सताया हो यहाँ या उसको तकलीफ पहुँचाई हो। इस्लाम तो भाईचारे का संदेश देता है, दारुल उलूम भी उसी का देता है। इस्लाम के अंदर तक
आखिर ये सवाल कहाँ से आते हैं, आखिर ये इतने सारी बातें कहाँ से आती है, आखिर ऐसा क्यों Deoband को लेकर एक इमेज एक बनी हुई नजर आ रही है?
Deoband के ख़िलाफ़ जो है जो प्रोपगंडा करते हैं, आज तक जो भी किया है, चेयरमैन साहब ने बताया कि जो भी मतलब आज तक लड़कों को झूठे पकड़े गए वो कुछ सालों के बाद बरी हो गए। ये तो एक झूठा इल्ज़ाम है, जो अच्छा काम करता है उसका विरोध ज़रूर होता है।
लेकिन ये भी कहा जाता है कि तालिबान के जो स्टूडेंट रहे हैं वो यहाँ से शिक्षा ग्रहण करके भी गए हैं, क्या ये बड़ी वजह है कि एक कनेक्शन Deoband का तालिबान से जोड़ा गया?
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ एक बाप के पांच बेटे हैं, उनमें से एक इंजीनियर बन जाता है, एक डॉक्टर बन जाता है, एक जज बन जाता है, एक बदमाश भी बन जाता है। उसमें बाप का क्या कसूर है? अगर वो बाहर जाकर कहीं दूसरी सोसाइटी में बैठ के गलत में कोई बदमाशी करने लगा।
क्या यही वजह है कि तालिबान का कनेक्शन बार बार Deoband से जोड़कर देखा गया?
गलत जोड़ा जा रहा है। दारुल-उलूम ने कोई मतलब ऐसा तालिबान या कोई आतंकवादी तैयार नहीं किया। यहाँ से देशभक्त और इस्लाम इसकी तालीम देता है कि अपने
आखिर ये एक ऐसी इमेज क्यों बनी है, इस्लाम की कट्टर इमेज क्यों बनी है, वजह क्या है?
इस्लाम के अंदर कट्टरता है ही नहीं। इस्लाम के अंदर तो भाईचारा, अखलाक, प्यार, मोहब्बत, इसी की इस्लाम ने हमेशा तालीम दी, दारुल-उलूम ने भी इसी की तालीम दी। ऐसा कुछ नहीं है जो ऐसा कह रहे हैं वो गलत कह रहे हैं।
राष्ट्र विरोधी विचारधाराओं को लेकर लगातार सवाल आखिर Deoband पर क्यों उठाए जाते हैं?
कोई ऐसा ही नहीं, ATS सेंटर हमारे लिए तो हिफाजत है। हम तो कहते हैं योगी जी को एक और बनाइए आप, और ज़्यादा यहाँ पर रखिए, यहाँ कमिश्नरी लाइए, यहाँ डीजीपी ही बैठे, कमिश्नर यहाँ बैठे, आप कुछ भी लाइए, हमें तो उससे सुविधा है।
यानी कि अगर ऐसा प्रशासनिक तमाम तबके यहाँ पर पहुंचेंगे तो Deoband को और मजबूती मिलेगी, आप ये कहना चाह रहे हैं?
बिल्कुल मजबूती मिलेगी, हमें सुरक्षा मिलेगी। जो हमारे, हमारे पे इल्ज़ाम लगाया जाता है, बिल्कुल अच्छा है, हमें तो खुशी है इस, इस ATS सेंटर की, हम तारीफ़ करते हैं सीएम साहब की।
कि सरकार काम अच्छा कर रही है।
ये ATS सेंटर हमारे लिए फ़ायदेमंद है, हमारे लिए कोई नुकसान नहीं है मुसलमानों के लिए। लेकिन चुनावी माहौल में ये सब सही नहीं है। हाँ, अगर योगी जी जिस टाइम आए थे उस टाइम भी तो आप बना सकते थे ATS सेंटर।
लेकिन आपको लगता है कि पहले मुख्यमंत्री जो कि काफी सालों बाद जिनका Deoband में दौरा हुआ है, बाकी मुख्यमंत्रियों का अगर थोड़ा सा इतिहास उठाकर खंगाला जाए तो
नहीं, इतिहास की तो बात यह है कि भाजपा जो है ये Deoband में क्या पूरे हिंदुस्तान में उद्घाटन करने पर लगी हुई है, क्योंकि चुनाव है इसलिए दिखावा दिखावा है, करने का तो कोई मतलब है ही नहीं।
क्या आपको लगता है Deoband में दीनी तालीम के अलावा प्रैक्टिकल तालीम भी दी जानी चाहिए?
हाँ, देनी चाहिए। और ये तो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले बता दिया था। जब जंग की लड़ाई होती थी और उसमें कुछ कैदी आते थे, उनको इसी, इसी शर्त पे छोड़ा जाता था कि आप हमारे 10 आदमियों को, अ, तालीम दें।
फतवों का शहर Deoband, ये नहीं कहा गया कि यहाँ आतंकवादी रहते हैं, दरअसल कहा यह गया कि कुछ ऐसी घटनाएं हैं जो कि Deoband या फिर कई और ऐसे जो है शहर है जहाँ से होती हुई नजर आती है, जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा सेंट्रल एजेंसियों की नज़रों में Deoband रहता है।
कुछ लोग इस तरह की अफवाहें फैलाते हैं, वरना यहाँ ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म, आपको क्या लगता है फतवों के लिए मशहूर है Deoband?
जी मैम, आपने सही सवाल पूछा है और आपने अभी ये भी कहा था कि अगर कोई ऐसा फतवा आ जाए तो उसका तर्क क्या होता है। मैं आपको इस चीज़ का भी जवाब दे दूं कि फतवा जो है इस्लामी शरीयत में उसकी इतनी बड़ी अहमियत और इतनी हैसियत है कि उसका तर्क फिर दूसरा फतवा ही होता है, उसका तर्क कोई नहीं होता दुनिया में फतवे के अलावा। इस्लामी शरीयत में फतवे की इतनी अहमियत है कि उसको सब कुछ माना जाता है, क्योंकि फतवा एक ऐसी चीज़ है जो इस्लामी शरीयत को जानने वाले, दीन को जानने वाले और दीन के माहिरीन और दीन के स्कॉलर वो उसको कुरान और हदीस में गौर फ़िक्र करके फिर आम आदमी को, आम जनता को बतलाते हैं।
शिक्षा को लेकर, खासकर शैक्षणिक संस्था को लेकर दारुल उलूम पूरे देश में मशहूर है, लेकिन और यहाँ के स्टूडेंट चाहे वो तालिबान से आते हो, अफगानिस्तान से आते हो, जुड़े होते हैं। शायद यही वजह है कि बार बार तालिबान का मुद्दा उठता है, या यही वजह है कि बार बार आतंकवाद का मुद्दा उठता है, या आपको लगता है कि और कोई और तर्क इसमें नजर आता है?
देखिए, दारुल उलूम तालीमी तौर पर ये ये इस मुल्क के लिए फ़ख्र की बात है और इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर जी और मुख्यमंत्री जी इस बात पर गर्व कर सकते हैं कि Deoband में एक एक, एक ऐसा शिक्षा विद्यालय है और एक, एक ऐसी संस्था है, एक ऐसा इदारा है कि जहाँ पूरी दुनिया से लोग इल्म हासिल करने के लिए और शिक्षा प्राप्त करने के लिए आते हैं। ये दारुल उलूम के लिए भी गर्व की बात है।
यानी कि एक तरीके की जो इमेज बनाई जा रही है कि जो शिक्षा वो इस तरीके की है जो कि अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्जा हुआ, तो एक नेगेटिव, एक, एक नकारात्मक इमेज है, उसको कैसे साफ करेंगे?
मैम एक मिनट, मैं ये कहना चाहूँगा ये सिर्फ सोच और एक हवा जो फैला दिया गया है माशरे में। आपने कभी कोशिश नहीं की कि आप मेरी तालीम को जाने, मैंने कभी कोशिश नहीं की मैं आपकी तालीम को जानूँ। ये सिर्फ और सिर्फ सोच का फ़र्क है, कोई एतराज़ नहीं।
Deoband की तालीम किस तरीके की है?
देखिए, Deoband की तालीम जो है भाईचारे की और मोहब्बत की तालीम है और एक पैगाम जाता है यहाँ से, एक संदेश जाता है और Deoband से जो पैगाम यहाँ से निकलता है पूरी दुनिया इंशाअल्लाह उसे मानती भी है। क्योंकि Deoband में जो भाईचारा है, मैं तो ये देखता हूँ, हम भी लोग बाहर जाते हैं, जो प्यार मोहब्बत Deoband की सरज़मीन पर मिलता है शायद हमें कहीं नहीं मिलता है।
इस बार चुनावी मुद्दा क्या बनेगा?
चुनाव का माहौल तो ये विकास का होगा।
कि ये तो तमाम तर्क थे जो सभी लोगों ने यहाँ पर अपने रखे। किसी ने जिक्र आतंकवाद का भी किया, किसी ने तालिबान की चर्चा भी करी, कोई इस्लामिक भाईचारे को कहता हुआ भी नजर आया, किसी ने धर्म विशेष पर बात करी। लेकिन वास्तविकता में देखा जाए तो तमाम योजनाएं और परियोजनाएं विकास का हिस्सा होती है, लेकिन Deoband में जो ये तमाम मुद्दे लेकर हम पहुंचे थे और जो लोगों से हमने चर्चा की, जो यहाँ के मौलाना मौलवी साहब जो पढ़े लिखे बुद्धिजीवी वर्ग के लोग थे, उनका साफ कहना है कि ATS की ज़रूरत भी थी और एक तबका ये भी कहता है कि ATS की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन अब कई तरीके के सवाल यहाँ पर ज़रूर खड़े होते हैं कि क्या चुनावों में Deoband धर्म के नाम पर आगे आएगा या विकास भी Deoband के लिए एक बड़ा एजेंडा बनेगा। कैमरा पर्सन राजीव के साथ मैं भावना, india tv, Deoband.